हएवा है है hack है है हलो दोस्तू कैसे हैं आप लोग मधिया श्वाकर राजा और यह करेंर स्वाधमИ में वीदियो तो दोस्तों आज यहां कर हमारी विडियो वी और र्यैक्शन विडियो सोंब अब ही के सबसे trending वीडियो पे और उस वीडियो का नाम है बाप कभिया और वो वीडियो है आमीद भडाना की तो दोस्तों चलिए बिन अखिस देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हो और आनन्द लेते हैं पिताश्री की इतनी सी कहानी है बुढ़ापे में इनके जवानी है आओ शुरू से देखते हैं यह लो तुमारे लिए चोरलेटो चेश्मा कैसा पहने हुगा है तुम से बस यह सस्ती हरकते करवालो तुमने अपने पापा से बात करी हमारी शादी के लिए तू हमारे प्यार क के बीच में जो भी आएगा उसमें भुस भर दूंगा एक बार पापा मान जाएं तुमें भी खुश कर दूंगा वाँ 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 क्या बात है आज क्रीम ठंडी है बुट्टा थोड़ी है ठंडी होगी ना यार में तुम से आथो अपने पापा के साथ गूंगा लो या यूजलेस दोस्तों के साथ हम दोस्तों में कभी लड़ाई नहीं होती हाजकल आपके प्यार के चक्कर मुझसे भड़ाई भी नहीं होती रितू यार फोटो किछ वाले एक तुमारे साथ जब जब मैं फोटो डालू ना उस पर पूरे फेस्बुक पर बीस लाइक हाम है उन तुम तो ऐसे गुच्से में कड़ियो जैसे आइस्क्रीम के पैसे तुम ही दोगी मैं दूंगा ना यार 25 रुपे कंदे पर हाथ भी रख लो रख लो यार क्या बात है देखो कितने प्यारे लग रहे हैं तोनों मैं लग रहा हूं अकसे तुम लग रहे हैं ट्विंकल लेकिन हमारे पीछे कौन है यह गपपर सिंग जैसे अंकल अच्छा यह यह तो संत्राम है कौन संत्राम मेरे पापा लड़की कि दूजरी भाग गई अच्छे मीचार आज तेरी माँ जिन्दा हो तो तो पैदा ही उल्डा हुआ था पर फिकर नहीं कर तुझे मार मार के सीधा कर दूगा तो तेरी कर्टूद दे के वह ऐसे ही मर जाती अपै बचपन से मैंने तुझे कैसे कैसे पेला है पेला है अपने अकेले बाप के बारे में मत सोची हो अरे ये मेरी उमर अपने बापू से साधी करने की है अपने बापू की साधी कराने की ना है अभी ये बताता हूं तुझ आपको थो शरीर भी कंपन कर रहा हैं आपकी तो तांगे भी कंपन कर रही है महिल रहू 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 तो तो फूपा वाली बीमारी होगी आपको शुपभवली भीभाडी वीपी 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 पेता भुज़ा पताले चल मुझे पताले चल मर जाओगा ना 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 मरने नी दूगा बापा यह से कैसे दोक्टर्स हो मर क्यो छुपाई जब 60 साल हुमर है तुम्हा चालीश को लिखवाई मेटो, आरो में दोक्टर्सा रिपोर्ट लेके हर जगा प्रजीता करवा में मेरे साथ संतराम तुम ये कौन है ये चचाई दास तरास पड़े है हाई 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 नारियल कहा है ये पूचर द्रास पड़े है ये पापा मरवाया मुझे किसे दें टताशरी, टताशरी ये ये मेरी फ्रेंड है कॉलेज मेरी जुनियर थी बस्ष्रेंड? हम साथ साथ पढ़ते थे जूट मत बोलो संतू हमें पढ़ाई कर टाइम ही का मिलता था कभी तिलत नगर की चांप कभी चानी चौक के पराठे किता गुमाते थे ना तुम मुझे अरे टाइम नहीं तो धोखा दे दिया मेरी शादी हो गई और तुम मैं तो अभी भी कुवार तुम जब भूला लडगा कोई मिला ही नहीं तुम ने अभी तक शादी नहीं की अ मुझे मालूम था इसको देखो अमीद को अभी तो मेरे अलावाद किसी के साथ नहीं रह सकती है दिल तो आपका बहुत कुछ कहता है बड़ा पड़ा पड़ा था खाम के रखो ही से तोड़ा सा बीपी बड़ा पड़ा है चलो गर कू नमस्ते अंटी-जी तुम तु आंटी मत बोलो ना क्या वोल। न च्री नमस्ते बुवजी ते भर चलो गरचल के चाहई पिलाते हैं चलो अंटी मत पहलो अधे बाइस अंच्छु मिलते रहना आँ तुमें सुअल्ग से मम भी देख रही हैं वाँ पिता सिरी वाँ बुड़ा पे में आस की जली है मुझे संतों से ब्यात हर ला है या तिरत यातरा की टिकट कटवाने की जगा हनीयून पैकेज की टिकट कटवा रहे हो इतना ही अकेला पन है तो गाउं से रिस्तेदारों को बला लो पितासरी १ी-पी मटढ़ा हूँ है फैमिली मतबढ़ा हूँ लु، लु, लु, लु! अलु अमित क्या सोचा है शादी के लिए आरे यार सभी कोई शादी बियाकरने हैं क्या मेरा बियाकर बात है कितना हुता हुदा है उन्हें इंप्रेस कर क्या होंगे आई बात हो उन में वढ़ना मुझे अपनी शकल मत दिखाना अरे हलो हलो अरे यार क्या मुसीबत है हर्योम तो क्यों शादी करना चाहते हो हमारी बिटिया से एरे मैं कहा करना चाहता हूँ मतलब मैं कौन होता हूँ जी चाहने वाला सब चाहने वाले तो वह है उफ़र वाले चोडिया महीं से बनती है हर माबाप की इच्चा होती है कि उसकी ओलाद का घर बस जाए जल से जल हम मा तो रही नहीं पापा पूरे दिन कहते रहते हैं मेरी साधी करवा दे मेरी साधी करवा दे मतलब अमित अपनी साधी कर ले घर बसा ले बहुत दिनों बाद मुझे एक ऐसा नवीवक मिला है जिसे अपनी जिम्मेदारी का एहसास है अच्छा जी शकल से लुच्चे लगते हो बट संसकार हैं तुम्हे बैटो बैटा पापाजी पर गया हूं मैं अपने साध हो साध हो ऐसे महापुरुष से तो जल्दी मिलना पड़ेगा परना आजकल तो लोग पापा की उमर में पाप करने में लगे होएं तीन चक्कर हो गए मेरे पर इन लोगों का नारियल पानी नहीं खतम हुआ देखो बड़ी पापी दुनिया है अरे पापा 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 पापी है दुनिया पापी तो मिलवा पाऊंगा अरे पंड़त क्या बताएगा हम बता रहे हैं घल है मंगलवार संध्यकाल में अपने पिता जी को लेके घरा जाओ सब मंगल होगा हरीयोम हरीयोम मैं चलता हूँ कैसे मंगल होगा अब दंगल होगा पापा जी अरे तो अंकल कोई ले जाना भाई बोल दियो पारक में बैटके हो जो सेटिंग बाजी कर रहा था ना वो उनका जुडवा भाई था अरे पापा कहीं न जा रहे यार उनमें न रही सरम थोड़ी मेरी सादी की उमर में खुद उचड़ना चाह रहे हैं गोड़ी यार ऐसे पारक में बैटके कोई सरयाम चेली बाजी करेक रहे क्या होगी मेरी घमासान मार मार के बागा दिया मुझे घर से पर भाई फिर अपनी शादी का क्या करेगा आप बन के डस रहे मुझे अब इस उमर में कहां से लाँ ने या बाप नहीं पापा चहीं है अब पागले कुछ अरे यह कराओंगा तेरे नहीं पापा अरे तु आजा या यह चल्जू चाचा इन्हें बनाएंगे तरह नगली पापा इन्हें भुन्दे की बिमारी है 200 रुपया उधार लिये इनसे अज तक भी नपता है इन्हें किसे देने किसे ना इन्हें लेके जाएंगे मिलवाएंगे इन्हें कुछ याद भी नदे वे अरु तेरा काम भी हो जाएगा राचा राम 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 चलोगे? हाँ पैसे दो कहीं भी चलेंगे कहीं भी हाँ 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 रितु बिटिया दोनों फास ही बैठे हैं मेरे आप भी कुछ लीजिये ना जी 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 तू बिल्कुल फे करना करे तू कॉलिच का काम निफ्टा ले तू आजा आजा राम से आजा तो जी बिजनस बिजनस कैसा चल वह अब क्या बताएं साहब भाई साहब भाई साहब धन्दा तो एक्दम चौपट है पहले जो रिक्षे का टायर 20 रुपे का आ जाता था आजकल 110 रुपे का आता है टायर के बारे में पापपजी को बहुत नो लीज है हमारा टायर का बिजन बहुआ यहां जाके चलाना पड़ेगा यहां तो सुवारी पैसे नहीं देती सय इंव फॉवा रोॉ ये सावरी अंकल इक हमारhin अंकल जी यह, उनका नाम है ये सावरी तो वो पापा-जी के ख्र्लाइंट भी दे तो पैसे 狇 नहीं देते कभी एक मिनट दोगे अंगली हैं चाट चूचाट चाट चाट चारेक्टर मेर हो या रिस्टे की बात चलावा गे तो जिवो रिक्षे गी बात कर लेते हैं तो जी आपकी वो कुछ दिमांड वगरा जैसा कुछ जिस बाप ने अपनी लड़की देदी सिंजो सब को दे दिया आप आती हुटता हुट गंटा बोला था ए गंटा पूरा लग गया तीस रुपे और लागी थी अरे तीस रुपे से जादा के तो तुम उनके महा पर रगड रगड के नमकीन और बिस्कुट खागे देखो मेरे पैसे चुप चाप दे दो नहीं तो मैं तुम्हारे रिप्टे का टायर पंचर कर दूगा बात कर यार इनसे पापा की गोला रिया अजी पापाजी करता हूं तोड़े देर में कौल पेटा अभी बात कर ले मेरे पास जादा वंग नहीं बचा क्या हुआ क्या हुआ कैंसर इंटेस्टाइन वाला पेटा इस्टेर चार है अब मेरे बच्टे की उभी नहीं है पेटा एक बात सुन मेरे जाने से पहले मेरी आखरी इक्षा पूरी कर दे तू तू शादी का हिसा बना ले अब आप जाने वाले हो मैं क्या हिसादी करूंगा अरे मैं अपनी शादी की बात कर रहा हो पेटा मरने से पहले मैं एक बार फिर घोड़ी चड़ना चाहता हूँ मेरे मेरे जाने से पहले क्या तू मुझे इससे भी रोकेगा मैं कराओंगा पापजी आपकी सादी संतो संटी से योगी आपकी साधी होकर रहेगे मेरा बेटा मेरा बेटा जटा गडिंग टुन हलो संत्राम जी आपको आपकी रिपोर्ट मिल गई रिपोर्ट क्या पर लोग की टिकट मिल गई आपकी टिकट नहीं कटी है अरभाये अब तो कट गई वो ना किसी और संत्राम की रिपोर्ट है आपको कैंसर वैंसर कुछ नहीं है सिर्फ गैस की बिभारी है अब याँ बात तो पक्की है ना हाँ हाँ पक्का और वो वाली रिपोर्ट ना आप मेरे लाब वापस विजवाओ नहीं, अभी नहीं, अभी मुझे इस रिपोर्ट की ज़रूरत है, जब मेरा काम पुरा हो जाएगा ना, तो मैं वापिस कर दूगा जियो और जिने तुब मैं काम करकर थक्या, ऐसे बात बता, ये क्या चसका तड़ादर पापा को बिहा करने के बुढ़ापे में, काम कर वाले, तो बात बने वाला बस बंडी जी, बंडी जी, जी जजमान, क्या हो रहा है यहां पर, वो अपने बढ़ाना साव है, आज उनकी शादी हो रही है, बढ़ाना, अमिद बढ़ाना, हेलो रितु बेटा, तो अपने मोहले वाले मंदिर में आजा, ये देख, अमिद के बाप बन के किया था, आप, यह हां, इस हाल में, हां, मैं तो ये टाइम पर यहीं पर होता हूँ, पर क्यों, आरे क्या बताऊं, मेरा जो लड़का है न, वो खर्चे के लिए एक धेला नहीं देता, अब रोटी खानी है, तो खुदी कमाई करनी पड़ेगी न, आरे आपके बेटी की तो आज शादी है, आ आप मेरे साथ चलो, आज तो फैसला हुई जाए, अरे पंड़ी थोड़ी सी निप्ता दो काम, निप्ता तो मैं तुझे दूँगी, दो काम, तुम तुम यहां लड़के न काम होता है, ता कि तुम मुझे दोका देकर दूसरी शादी कर लो, हां, तुम्हारे पापा ने आप शादी कर रहे हो ये पापा तो उस दिन कौन थे नहीं जूट बोल रहा है मेरी तो घर वाली है ये मेरे पापा नहीं है बे शरम एक तो भूड़े बाप से रिक्षा चलवा रहा है और पहचाने से भी मना कर रहा है उनके पिताजी भी रिक्षा चलाती है कौन सा रूट ह आरे सांद हो जाओ रूट के फूपा अंकल जी एक बहुत बड़ी कहानी है मैं समझाता हो आपको मेरे जौ असली पिताजी है उन्हें केंसर है और उनके आखरी इच्छा है कि उनकी साधी हो अभी एक ट्रिस्ट बाकी है यहाँ पर ये मेरे पिताजी है और अगली वाली में भी नहीं हो सकती अगर तुम्हारे पापा ने मेरी बुलाया था अगली वाली में भी नहीं बुलाओंगी अगली वाली अगर तुम्हारे पापा ने मेरी भूस्ते शादी करी तो हम दोने भाई बहन हो जाएंगे न रितू अब चाहे कुछ भी हो यह सादी जरूर हो कर रहेगी यह मेरे पापा की आकरी इच्छा नहीं बेटा नहीं मेरा मूर चेंज हो गया वैसे इसकी कुंडली में दोश है अरे मूरे है कपड़े तुम्हारे कुंडली तुम्हारे कुछ भी नहीं बिगाड़ पावे इतने खतरनाक आदमी हो तुम कर लो सादी मैं कोई और देख लोंगा तुम्हारे मैं इंपॉर्ट मुझे नहीं करनी शादी सँंतों ऐसे मत कम ना कुछ थी मुझे बर्ना क्या क्या क्यों इतनी उचलकूद कर रहे हो कर लो अपनी आगरी इच्छा पूरी वैसे भी कैंसर आपको कैंसरे अ Somewhere बागमार। अब तो तूमें ग्यास है? भरी दिमारी में काउऩ नहीं होगा. अर्य नहीं है आपको ग्यास यदुए यह गो इस अऽपनी इसली रेपोर्ट, आपको एसलिए और आपको और वो przyפot ग्यास लेगा डेरा इने बढ़ाएं को समाँ लो यईए हैं बुड़ा पे मैं आज की सूझ रही है ने चा चल रहा है हां मैं तो बताना भूर जया था मुझे कैंसर नहीं है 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 मुझे कैंसर नहीं है चल पेटा चल गर चले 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 पिता सिरी आपने मेरा हसी मजा साधी तो अभी होके रहेगी तने मुझे शादी नहीं करनी संतू मंड़ तयार है अब ये साधी पितासिरी होके रहेगी पंकर्ट तो दोस्तू ये थी हमारे याज की वीडियो पर थी वैसे वीडियो तो काफी अच्छी लेगी जिसका नाम था बाप का ब्याह आख्री आख्री तक जबरदस्ती ब्याह करा कहीं बाना वो उसका सब कुछ गदा वहुचुका था अब और वह कर भी का सकता था दोस्तो आए होप आप सब भी को वीडियो पसंद आई हो आपने इस वीडियो को इन्जॉय किये हो अगर आपको